एक कैटरपिलर जो एक दिन का था, घर आया और अपने चाचा को सोने की तैयारी कर रहा था। तभी उसने एक मोटे कीडे की आवाज सुनी। उच्छुकता से उसने देखा और पाया कि यह एक नया बेल कॉक कैटरपिलर था। उसने सोचा, इसे आराम से खाने दो। पिलर ने शान्ती पाई और सोने चला गया। तभी उसे दर्वाजे पर कुछ हलचल महसूस हुई। उसने पूरी ताकत से दर्वाजा बंद किया और आखिरकार शान्ती से सो गया।